दोस्तों, अडानी विलमार के क्वार्टर थ्री के नंबर्स आ चुके हैं। कैसे रहे हैं नंबर्स, उसके लिए सीधा लेके चलता हूं मैं आपको रिजल्ट की तरफ। और देखिए रिजल्ट जैसे दिख रहा होगा करोड़ों में है, तो हमें इसमें ज़्यादा परेशानी नहीं होनी चाहिए। सीधा लेके चलता हूँ रिजल्ट की तरफ। देखिए रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस अगर आप देखेंगे 15,438 करोड़ का रहा है, जो पिछले क्वार्टर में 14,150 करोड़ का था दोस्तों, और एक साल पहले ये 14,370 करोड़ था। यानी रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में आपको क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर दोनों ही स्तरों पर वृद्धि देखने को मिल रही है। बात करें अदर इनकम की दोस्तों, तो यहाँ पर 77.50 करोड़ की रही है, जो पिछले क्वार्टर में लगभग 60 करोड़ थी। और जब आप इन दोनों को मिला लेंगे ना, तो जो टोटल इनकम निकल के आती है दोस्तों वो है 15,515 करोड़, जो पिछले क्वार्टर में 14,289 करोड़ थी और एक साल पहले दोस्तों 14,398 करोड़ थी। यानी यहाँ पे आप कह सकते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर काफ़ी अच्छी आपको बढ़ोतरी यहाँ पर देखने को मिल रही है। लेकिन क्या खर्चों ने तमाम बढ़ोतरी को खत्म कर दिया है? तो उसके लिए हमें एक्सपेंसेस में जाना पड़ेगा दोस्तों, और देखते हैं एक्सपेंसेस में तो कॉस्ट ऑफ मटेरियल अगर आप देखेंगे तो वो 12,346 करोड़ रहा है, जो पिछले क्वार्टर में 12,222 करोड़ था। यानी कि देखिए आपका धंधा काफ़ी अच्छा बढ़ा है, उसके बाद कॉस्ट ऑफ मटेरियल भी उतनी नहीं बढ़ी है, जो कि बहुत बहुत ज़्यादा पॉजिटिव चीज़ है। चेंज इन इन्वेंट्रीज देखेंगे 517 करोड़ रहा है, जो पिछले क्वार्टर में 86 करोड़ था। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और अदर एक्सपेंसेस में नजर डालते हैं, तो ये 1024 करोड़ रहा है, जो पिछले क्वार्टर में 1012 करोड़ था। और जब हम इन तमाम एक्सपेंसेस को जोड़ेंगे तो जो टोटल खर्चा है दोस्तों 15,175 करोड़ रहा है, जो पिछले क्वार्टर में 14,149 करोड़ था और एक साल पहले लगभग 14,000 करोड़ थी दोस्तों। यानी खर्चों में कोई बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी नहीं हुई है, मोर और लेस उतनी हुई है जितना आपका धंधा बढ़ा है। और यही कारण है कि जब हम profit before share of profit loss from joint ventures देखते हैं दोस्तों, तो आप कह सकते हैं वो निकल के आता है 339 करोड़। और टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम यानी टैक्स और तमाम चीज़ों को प्लस माइनस आप करेंगे तो टोटल टैक्स अगर आप देखेंगे, total comprehensive income for the period अगर आप देखने जाएंगे दोस्तों, तो आप यहाँ पाएंगे वो इस बार निकल के आई है 245 करोड़ रुपए की। जी हाँ दोस्तों, लगभग 245 करोड़ रुपए की, जो पिछले क्वार्टर में 39 थी। और यही कारण है कि देखिए जो ईपीएस है वो 0.38 से बढ़ के सीधा 1.9 में आ गया है। यानी बहुत बहुत ही शानदार रिजल्ट है अडानी विलमार के। और यही कारण है कि अपर सर्किट अब लगातार स्टॉक में लगता रहेगा दोस्तों। तो यदि आपको ये एनालिसिस पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।